किसी भी जगह जाने से पहले थोड़ा पढ़ लें ताकि अंदर जाकर कुछ समझ आ जाए, नहीं तो डोल डाल कर वापस आ जाओगे, कुछ समझ आना नहीं है। तो इस लिखावट के हिसाब से इस महल को Raja Man Singh तोमर ने 1508 में बनवाया था। पता नहीं हाथ में मास्क टांग कर क्यों घूम रही हूँ, अंदर जाती अंधेरा ही अंधेरा है। मुगलों के कब्जे के बाद इन जगहों पर शाही लोगों को बंदी बनाकर रखा गया था, मतलब इसे जेल की तरह यूज किया गया था। ऐतिहासिक जगह के दो पहलू आपको देखने को मिलते हैं, एक जो दिख रहा है वो, एक जो नहीं दिखता है वो। जहाँ मैं अभी मजे से घूम रही हूँ वो टॉप फ्लोर है, उसके नीचे तीन फ्लोर और है। सेकंड या थर्ड वाले फ्लोर पर फांसी करता, सच में मुझे अब डर लग रहा है। मैं नीचे वाले फ्लोर पर तभी गई जब मुझे कुछ लोग दिख गए। वैसे बहुत डरावनी जगह है, अकेले तो सपने में भी नहीं आ सकती मैं यहाँ। जैसे जैसे मैं नीचे के फ्लोर पर जा रही थी, सूरज की रोशनी बिल्कुल गायब होती जा रही थी। कई सीढ़ियों पर डर के मारे भाग भाग के गई हूँ। भरी धूप में अंदर एक परसेंट रोशनी नहीं है, भयानक अंधेरा और चमगादड़ की डरावनी आवाज है। मुझे लग रहा था जिन लोगों को फांसी देकर मारा गया होगा वो कहीं पीछे से आकर मुझे पकड़ ना ले, और यहाँ मुझे कोई ढूंढ भी नहीं पाएगा। ये महल बाहर से जितना खूबसूरत, अंदर से उतना ही ज्यादा डरावना। बाहर से देखकर आप कह नहीं सकते अंदर का ये नजारा होने वाला है।